तो हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में उन्हों डिसकस करेंगे ए असलंबर डीड माई अस्पिरिट सील और इनके पोएट का नाम है विलियम वाट्सवर्थ तो मैं आपको विलियम वाट्सवर्थ के बारे में आपको मैं कुछ जनकारी बता दूँ तो उनका जो जन्म ह हुआ था वो कमईलेंड में मां की युगा थे तो इनके जो माताब थे वो बचपन में ही गुजर गए थे तो वह तेरह वर्ष की उम्र में अनात हो गए थे ठीके और सट्रह सोओ एक आणबे में केम्परिज 2230 से उन्होंने असनाथ तक डिगरी प्राप्त की असनाथ की वर्ट्सवर्थ को फ्रांस की यात्रा के दोरान एक युवा फ्रांसी महिला एनेट वेलंस से प्यार हो गया था और वो उस समय गर्वती भी हो गई थी तो 1793 में इंग्लेंड और फ्रांस देवारा यूद की गोशना के बाद दोनों अलग हो गए और वर्ट्सवर्थ ने अपनी कटर पंती विचारधारा को विक्सित करना शुरू कर दिया और इसके तुरंत बाद वर्ट्सवर्थ सेमुल टेलर को लिरिज और दोस्त लिखी थे लिरिकल ब्लैड्स के दोस्त बन गए जिसमें दोनों लिखकों की कुछ है सबसे प्रस्षिद कविताय सामिल है वि इसकाद प्रत करना शुरू काया है। पताते हैं कि मृत्तिव के बाद जो है वो क्या अनुभू हता है और मृत्तिव के बाद क्या बैक्ति के मन में विचार आता है कभी कैसे महसूस करते हैं कि जब वो उसकी मृत्तिव के बारे में जब वो सोचते हैं वो मृत्तिव के बाद उसकी कलपना कैसे करते हैं तो इस पो एक निंद ने मेरी आत्मा पर मुहर लगा दियो I had no human fears मुझे कोई मानवे भै नहीं था मुझे किसी दुख और दर्द की आसंका न थी She seemed a thing that could not feel वह ऐसे चीज लग रही थी जिसे महसूस नहीं किया जा सकता A touch of earthly years सांसारिक वर्षु का असपर्स No man has seen now no force अब उसके पास कोई गती नहीं है No motion और कोई नहीं बल है न तो motion है और नहीं अब उसके पास कोई बल है चुकि वो dead हो गई See neither hears nor seen और न तो वो सुन सकती है और नहीं वो देख सकती है Rolled round in earth during course और प्रित्वी के वो देनिक पाठे क्रम में मतलब जो देनिक जीवन चलते रहता है वो उसमें जो है वो लुढ़क का हुआ है With rocks and stones and trees और जैसे की चटानों और पत्रों और पेड़ों के साथ जो है वो मिल गई है और देनिक जीवन है वो भी वो परिक्रमा देनिक परिक्रमा का वो भी अंग बन गई है और वो अब जिन्दगी से मुक्ति पाले हैं का अर्थ हो गया कि अब उनकी प्रियम महिला की जब मिरित्ती हो गई तो ना तो वो अब सुन सकती है ना देक सकती है ठीखेば तो प्रकीर्ती का एक इस्छा बन गई है जैसे परवत बिरिक्षो के साथ है वह भी जो है वो धर्ती के सूर्य की दैनिक परिक्रमा का एक अंग बन गई है यानि वो जो है वो पंच्तत्वों में बिलिंग हो गई है तो यह जो कहानी है यह जो कविता है यह बहुत ही अच्छी कविता है तो यह विलियम वर ब्रक्रक्रटी जो ओधो बटाते हैं कि जब भी कोई मनुष्य मिरित्यू हो जाती है तो जो है अपने एक्टिविट्टी पीजिकली तो जीवन में जो कस्टि होती है उनसे जब मिरित्यू के बाद जो है इससे जो है वह मुक्ती तो बता तो में आपको बताता हूँ मैं बता तो बिल्यम वर्ट्स वर्थ बहुत ही बड़े ज्यादा तर प्रकिर्ती प्रेमि बिल्यम वाट्षवर्थ प्रकृति प्रेमी है ज्यादा तर इनके प्रकृति प्रेमी ही है जैसे टिंटर्ण अवे जब आप पढ़िएगा तो उसमें भी जो है वह प्रकृति से ही रिलेटेड पोएम है तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह पोएम कमेंट करके हमें जरू बत है तो आप हमें कमिंग करें जरू बताइएगा उसका वीडियो हम आपको जबरू अबलेबल करा देंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ नए टॉपिक्स के साथ